नमस्कार दोस्तों, SS market news में आपका स्वागत है। और दोस्तों बात करते हैं आज की दी गई अपडेट से। तो यहाँ पे दोस्तों दी गई अपडेट यहाँ पे आपके सामने यहाँ पे हैं। अपन पीछे का अपडेट तो आपको क्लियर करा दिया गया था। आज का यहाँ जो अपडेट है, यहाँ एक तो आपको बैंक निफ्टी का अपडेट दिया गया था। तो बैंक निफ्टी का जिस प्रकार यहाँ पे टेक्निकल चार्ट में टारगेट दिए गए थे वो वहाँ पे टारगेट आपको अचीव हुए हैं। उसके पश्चात ताज़ा ताज़ा जो अपडेट यहाँ पे दिया गया था और यस बैंक का भी क्लियर कर दिया टॉपिक, यस बैंक का यस बैंक के वीडियो में क्लियर कर दिया गया है। इसके भी यहाँ पे नीचे वाले टारगेट मिले हैं, ठीक है। और उसके अलावा दोस्तों ये टॉपिक क्लियर नहीं हुआ अभी, इसको भी क्लियर कर देते हैं। यहाँ पे आज यह बैंक शेयर दिखा सकते हैं जोरदार परफॉर्मेंस है। और इसमें यहाँ पे आपके सामने corporation bank, Allahabad bank, bank of India, bank of Baroda और उसके अलावा छोटे मंझोले बैंक को भी यहाँ पे नाम लिया गया था कि इनमें आज जोरदार उछाल देखने को मिल सकता है। लेकिन सबसे ज़्यादा मैंने इन चार बैंकों का जिक्र किया था, तो सबसे ज़्यादा दोस्तों जिन बैंकों का जिक्र किया था उनमें ही यहाँ पे उछाल देखने को मिला है। तो टॉप पे यहाँ पे Corporation bank रहा है और दो नंबर पे यहाँ पे इलाहाबाद भी यहाँ पे दस परसेंट का इसने भी उछाल दिखाया दिखाया है। और Corporation bank ने यहाँ पे आज कमाल ही कर दिया, जोरदार यहाँ पे लगभग बीस परसेंट के लगभग इसने उछाल दिखाया है। और तो यहाँ पे चलिए पूरी खबर यहाँ पे और भी आई है, तो उस खबर को यहाँ पे आपको पढ़ा देते हैं और दिखा भी देते हैं कि यहाँ पे देख लीजिए उसी के रिलेटेड यहाँ पे एक खबर भी आ चुकी है, ठीक है। सरकार की तरफ से बारह पब्लिक सेक्टर के बैंकों के लिए अड़तालीस हज़ार दो सौ उनतालीस करोड़ रुपए के रिकैपिटलाइजेशन के ऐलान से उनके शेयरों को खासा फ़ायदा मिला। गुरुवार को सरकारी बैंक उन्नीस फीसदी तक मजबूती के साथ खुले। बैंक को इस फंड से रेगुलेटरी कैपिटल संबंधी ज़रूरतों को पूरा करने और ग्रोथ प्लान की फाइनेंस को फ़ायदा मिलेगा। उन्नीस फीसदी तक चढ़े शेयर, जिसमें से आपको बताया गया था Corporation bank को सबसे ज़्यादा पैसा दिया गया था, तो यहाँ पे देख लीजिए अट्ठारह पॉइंट बयासी परसेंट तक चढ़ा। यूनाइटेड बैंक का शेयर चौदह परसेंट चढ़ा, यूको बैंक का तेरह परसेंट चढ़ा, बैंक ऑफ महाराष्ट्र का दस परसेंट चढ़ा और आपको Allahabad bank का जिक्र किया गया था, तो यहाँ पे Allahabad bank यहाँ पे दस परसेंट के साथ। Bank of India का जिक्र किया गया था तो Bank of India भी यहाँ पे दस परसेंट के साथ, ठीक है। सेंट्रल Bank of India ही है। और नीचे और चलते हैं यहाँ पे, तो नीचे के जो बैंक है उनमें भी अच्छा खासा यहाँ पे उछाल देखने को मिला है। चाहे यहाँ पे वो Bank of India हो, तो Bank of India में भी यहाँ पे आ, ये देख लीजिए Bank of India, इसमें भी पाँच परसेंट का उछाल यहाँ पे मिला। तो यानी सारे बैंकों में जो जो बैंक यहाँ पे आपको बताए गए थे, तो चार टॉप बैंक का जिक्र किया था। उसके अलावा बता दिया गया था इन सारे बैंकों में आज उछाल आ सकता है, क्योंकि सारे बैंक यहाँ पे इनको पूंजी मिली है, थोड़ी थोड़ी पूंजी सभी को मिली है, तो सभी में यहाँ पे उछाल देख देखने को मिल सकता है। और जो चार बड़े चार बैंकों को ज़्यादा पूंजी मिली है उनमें एक नंबर पे मैंने Corporation bank बताया था। यहाँ पे तो Corporation bank ही सबसे ज़्यादा आज उछला था लगभग उन्नीस परसेंट के साथ, है ना।
तो दोस्तों ये इन बैंकों को आगे भी अब और फ़ायदा यहाँ पे मिलता हुआ नज़र आएगा और ये आगे भी अच्छा परफॉर्मेंस दिखा सकते हैं कि यहाँ पे सरकार ने देखो क्यों दिया इन दो बैंकों को सबसे ज़्यादा पैसा। तो यहाँ पे खुद सरकार बोल रही है कि अच्छा प्रदर्शन करने अच्छा प्रदर्शन करने वाले दो बैंकों को सबसे ज़्यादा फंड मिला है, ठीक है। तो आगे जो बैंकिंग परफॉर्मेंस रहेंगी, जो गुड करने की यहाँ पे कोशिश रहेगी, क्योंकि सरकार की तरफ से उनमें फिर फंड डाला जाता है कि कौन से बैंक बढ़िया यहाँ पे प्रदर्शन कर रहे हैं और यहाँ से इनको पीसीए से बाहर भी यहाँ पे करने का विचार चल रहा है Corporation bank, Allahabad bank को। तो Corporation bank को बताया था आपको 9000 करोड़ के ऊपर यहाँ पे राशि दी गई है और Allahabad bank को लगभग 7000 करोड़ की राशि दी गई है। और उससे पहले यहाँ पे जिक्र भी कर दिया गया था कि इन बैंकों को पीसीए से बाहर पहले ही कर दिया गया है, जो कि Bank of India, Bank of Maharashtra है। तो इनको भी लगभग 4000 करोड़ से साढ़े चार हज़ार करोड़ के लगभग इनको भी राशि दी गई है। तो इनमें भी आज उछाल आया है। चलिए तो यहाँ पे और अपन बात कर लेते हैं कि बैंकों में आगे और उछाल क्यों आ सकता है और क्यों बैंकों में उछाल आ रहा है। तो दिसंबर में भी सात बैंकों में ये अट्ठाईस हज़ार यानी साढ़े अट्ठाईस हज़ार करोड़ का पैसा यहाँ पे लगाया गया है और अब लगा दिया गया है यहाँ पे अड़तालीस हज़ार करोड़। तो यहाँ पे आप देखें तो लगभग अस्सी हज़ार करोड़ के लगभग यहाँ पे पैसा यहाँ पे डाल दिया गया है, ना। लगभग अस्सी या छिहत्तर जो भी है, तो अपन अस्सी का अराउंड फिगर में अस्सी हज़ार करोड़ का पैसा यहाँ पे देख सकते हैं कि इन बैंकों को डाल दिया गया है, ठीक है। सरकार पीसीए के तहत आने वाले चार अन्य बैंकों, Central Bank of India, United Bank, UCO Bank, Indian Overseas Bank में बारह हज़ार पाँच सौ पैंतीस करोड़ रुपये लगाएगी। सरकार ने दिसंबर में रिकैपिटलाइजेशन बॉन्ड के माध्यम से सात सरकारी बैंकों में अट्ठाईस हज़ार सात सौ पचास करोड़ रुपए लगाए हैं। इसलिए यहाँ पे आपके सामने बैंक निफ्टी यहाँ पे हाई पे ट्रेड कर रहा है और लगातार ये हाई को बरकरार है। अट्ठाईस हज़ार के ऊपर इसका कुछ हाई है, यानी कि लाइफ टाइम, और लाइफ टाइम के देखो लगभग इसे ट्रेड कर रहा है सत्ताईस हज़ार के लगभग। और बैंकों में यहाँ पे उछाल तो आज भी आया है और आगे भी अनुमान है कि इस राशि का असर तो यहाँ पे दिख, दिख सकता है और आने वाले दिनों में अच्छा परफॉर्मेंस बैंक कर सकते हैं। ओके दोस्तों, वीडियो अच्छा लगे दोस्तों वीडियो को लाइक करके शेयर कीजिएगा। अगर दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट और स्टॉक्स इंडेक्स की जानकारी तुरंत ही पाने के लिए दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर भी क्लिक करना ना भूलें। ओके दोस्तों, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.